फ़ोन आया था बर्लिन एम्बेसी से और सीधे मुझे बोला था कि आपको अभी के अभी germany छोड़ के जाना पड़ेगा। Hello guys and welcome back to my channel. मैं हूँ Surabhi, Indian girl in Europe. आज मैं वीडियो में बताने वाली हूँ scams in germany, जो कि मैंने खुद से एक्सपीरियंस करे हैं या मेरे फ्रेंड्स या जानने पहचानने वालों ने एक्सपीरियंस करे हैं। वीडियो बहुत मज़ेदार है तो पूरा देखना। कुछ इंसिडेंट मैं आज आप लोगों को बताऊँगी और उससे पहले मैं एक बात बताना चाह रही हूँ कि हम लोगों ने एक Vlogging channel स्टार्ट किया है जिसमें हम लाइफस्टाइल वीडियोस बनाते हैं, तो वो ज़रूर देखना। उसमें बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस हैं डेली लाइफ से रिलेटेड और आपको बहुत मज़ा आएगा। तो जल्दी से वीडियो जो है वो स्टार्ट करते हैं scams in germany का। तो सबसे पहले बताती हूँ फर्स्ट इंसिडेंट जो मेरे साथ खुद के साथ हुआ था, तो मैंने सोचा कि मैं आपको बता देती हूँ। पूरा स्टोरी लाइन सुनना क्योंकि मज़ेदार है। तो मैं उस टाइम पे नई नई आई थी और मैं इंटीग्रेशन कोर्स कर रही थी। जिस टाइम पे ए, मेरे पास फ़ोन आया था, वो फ़ोन आया था बर्लिन एम्बेसी से और सीधे मुझे बोला था कि आपको अभी के अभी germany छोड़ के जाना पड़ेगा। सोचो वो सिचुएशन मेरे साथ कैसी होगी, वही है। तो अभी मैं आपको इंसिडेंट जो है वो सुनाती हूँ। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों ने जो है वो सेम चीज़ जो है वो आपके साथ भी हुआ हो। तो स्टार्ट करते हैं। तो क्या हुआ था, मैं सुबह सुबह क्लास में गई थी और वहाँ पर मुझे फ़ोन आया। फ़ोन में था बर्लिन एम्बेसी करके और मेरे पास फ़ोन आया। तो ऑफ कोर्स आपके पास इस तरीके का जो है नंबर से कॉल आता है तो आप थोड़ा जिज्ञासा होती है कि पता नहीं क्यों कॉल आ रहा है। तो मैंने तुरंत उठाया और उसने मुझे बताया कि आपने जब एंट्री करी थी germany में तो आपने इन्फॉर्मेशन जो है वो गलत दी थी, उसकी वजह से हम लोग आपको आपके ऊपर लीगल जो है वो इश्यूज़ उठा रहे हैं और उसकी वजह से आपको अभी के अभी germany जो है वो छोड़ के जाना पड़ेगा। आ, उस टाइम पे मेरे पैरों के नीचे से ऐसा लगा कि ज़मीन खिसक गई और मुझे बहुत टेंशन हो गई। मैं मतलब ठंड चल रही थी और पसीना पसीना हो गई। उसी टाइम पे मैं क्लासेस से बाहर निकल गई और वो बंदे ने फ़ोन नहीं रखने दिया। उसने पूरे टाइम मुझे इंगेज करके रखा और बोला कि अगर आप फ़ोन रखोगे, आप कहाँ हो अभी ये सब हमें पता है, सारी चीज़ें जो हैं वो ट्रैक हो रही हैं, तो ये आप फ़ोन नहीं रख सकते हो। तो मैंने सोचा भी एक दो बार कि मैं अपने हस्बैंड से बात कर लेती हूँ, पूछ लेती हूँ क्या है, पर उसने मुझे फ़ोन रखना अलाउ नहीं किया। फिर मैंने उससे पूछा कि और क्या आ, कर सकते हैं, तो उसने मुझे फिर कुछ चीज़ बोली कि आपका अगर कोई दिल्ली में रिश्तेदार रहता है तो वो सुप्रीम कोर्ट जा सकता है एंड वगैरह वगैरह। एट the end वो धीरे धीरे मुझे इस सिचुएशन में ला रहा था कि वो ये बोलता कि जो पैसे हैं वो आप दो और उस सिचुएशन में लाता, पर उसने मुझे फ़ोन नहीं रखने दिया। मेरी क्लासेस से मेरा जो घर था वो एक किलोमीटर दूर था और मैं चले जा रही थी, पसीना पसीना हो रही थी, डर भी लग रहा था। लकीली जब मैं घर में घुसी तो दीपक ने जो रेडी हो रहा था और दीपक ऑफिस के लिए निकल रहा था और दीपक ऑफिस के लिए निकला नहीं था। तो मैंने जस्ट बोला, वो देख के तो समझ ही गया ही कि कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम है, तो मैंने उसको जस्ट बोला तो उसने बोला फ़ोन रखो। मैंने जब उस बंदे से बोला मैं फ़ोन रख रही हूँ तो उसने बोला कि नहीं आप ऐसा नहीं कर सकते, हमारा कोई पर्सन है वो आपके घर आ रहा है। और तो दीपक ने बोला, फिर दीपक ने मुझे एक्सप्लेन किया कि सुरभि ऐसा नहीं होता है germany में और ये सही बात है, अगर germany में कोई भी लीगल डॉक्यूमेंट आपको भेजते हैं तो वो यहाँ पर भेजते हैं, यहाँ पर मतलब आपके पोस्ट पे आएगा, एज ए लेटर आएगा और फिर जो भी आपको करना है उसके ऊपर से आप कर सकते हो। हाँ, तो वो सही बोल रहा था कि germany में कभी भी ऐसा नहीं होता कि आपको फ़ोन आए और फ़ोन पे वो पैसे मांगे या बोलें कि हमने आपके ऊपर लीगल स्टेप्स को कुछ उठा रहे हैं। यहाँ पर अगर कुछ भी ऐसा कुछ होता है तो वो लेटर आता है लेटर बॉक्स में और उसके थ्रू ही सारा कम्युनिकेशन है जो होता है। तो इस तरीके की अगर चीज़ें हों तो आप अवॉइड करो। ये मकसद इसलिए भी है इस वीडियो बनाने का कि अगर आप आ रहे हो, इनिशियली आ रहे हो, तो हो सकता है सेम जो चीज़ है वो आपके साथ हो, same number Berlin embassy same number, लेकिन वो जो कॉल है वो सही नहीं है। फिर हमने गूगल वगैरह पे सर्च किया और उसमें पता चला कि हाँ ऐसा है और ये आइडेंटिफाइड है, लोगों को पता है। हमारी खुद की वेबसाइट पे ये लिखा था कि अगर इस तरीके की कॉल आए तो आप लोग बी केयरफुल, और ये हम नहीं कर रहे हैं, अगर हमें कुछ भी करना है तो हम लेटर भेज के करेंगे और हम इस तरीके के कॉल नहीं करते हैं। तो ये फर्स्ट इंसिडेंट था। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ हो तो ज़रूर कमेंट करना। सेकंड चीज़ जो है वो मैंने तो खुद से नहीं एक्सपीरियंस करी, पर मैं ट्रेन में Travel कर रही थी तो एक बंदी थी, उसने मुझे बताया था फेक टिकट इंस्पेक्टर जो टिकट चेक करता है वो उसके बारे में। तो germany में ऐसा बहुत होता है कि जो टिकट इंस्पेक्टर्स होते हैं वो फेक होते हैं। वैसे तो यहाँ के टिकट इंस्पेक्टर जो रियल इंस्पेक्टर्स होते हैं उनकी ड्रेस होती है ब्लू कलर की, प्लस उनका बैज होता है और उनके पास मशीन्स होती हैं जिससे वो टिकट चेक करते हैं। पर अभी क्या हो गया है, बहुत सारे फेक भी होने लगे हैं, तो आपको बिल्कुल ऐसे ही लगेगा कि वो रियल इंस्पेक्टर्स हैं पर रियल नहीं होते हैं। आप कैसे उसे समझ सकते हो कि ये रियल हैं या फेक हैं? तो वो क्या मांगते हैं, वो उसी टाइम पे आपको बोलते हैं ऑन द स्पॉट कि आप अभी मनी दो, अभी पैसे दो। लेकिन जबकि जो रियल इंस्पेक्टर्स हैं वो बोलते हैं कि वो मतलब आपका स्लिप कट कर देते हैं, आपका रेसिडेंट कार्ड से आपकी सारी इन्फॉर्मेशन लेते हैं और जो भी आपका फ़ाइन है वो आपको घर पे भेज देते हैं और आप बाद में उसे पे कर सकते हो। वो ही सही तरीका होता है। लेकिन अगर आपको ऊपर कोई चढ़ जाए और बोले यार तुरंत तुरंत आप करो, तो वो सही नहीं है और आप इस चीज़ से समझ सकते हो और ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ हो चुका है। Next is credit card fraud या एटीएम फ्रॉड। ये तो आई थिंक सारी ही कंट्रीज़ में हो रहा है, बहुत ज़्यादा हो रहा है। इंडिया में तो कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, इसकी बहुत सारी सीरीज़ और मूवी बन चुकी है।
तो यहाँ पर भी ऐसा होने लगा है, जैसे आप कोई आइसोलेटेड जगह अगर एटीएम है सुनसान जगह पर एकदम, और वहाँ पर अगर एटीएम के ऊपर आप माचिस बॉक्स, मैच बॉक्स रखा देखते हो या कोई पेपर रखा देखते हो या कुछ भी ऐसा देखते हो जिससे आपको ऐसा शक होता है कि हो सकता है इसके पीछे जो है वो है हिडन कैमरा है, तो वहाँ से आप पैसे मत निकालो। सीधी सिंपल सी बात ये है कि वो आपका जो एटीएम पिन है वो चुरा लेते हैं और आपका कार्ड चुरा लेते हैं और वो बाद में यूज़ करते हैं। यहाँ पंद्रह परसेंट से भी ज़्यादा जो है वो ऐसे केसेस आए हैं जहाँ पर जो भी क्रेडिट कार्ड्स हैं वो या तो चुराए हुए हैं या उनकी जो इन्फॉर्मेशन है वो चुराई हुई है। तो आप इससे जो है अवेयर रहो। और ऐसा मैंने अपनी जो इंडियन कम्युनिटी है उसमें भी देखा है, ऐसा आजकल बहुत ज़्यादा होने लगा है germany में। जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है जॉब स्कैम, या फिर आपको बोला जाता है कि आप काम करो और बाद में आपको कोई पैसा नहीं दिया जाता। ये मैंने बहुत सारे लोगों से सुना है, मेरे ही जान पहचान वाले लोग हैं, उन्होंने मुझे बताया है। तो क्या हो रहा है ना आजकल, क्योंकि कोरोना के बाद में वर्क फ्रॉम होम के बहुत सारे ऑप्शंस जो हैं वो खुल गए हैं कि आप घर से काम करो। तो यहाँ पर क्या होता है कि वो आ, किसी ना किसी प्लेटफॉर्म में जॉब डालेंगे, आपको लगेगा हाँ ये जो कंपनी है बिल्कुल एकदम सही कंपनी है, उसकी सारी डिटेल्स होगी, कंपनी के पिक्चर्स होंगे, फ़ोटोग्राफ्स होंगे, सारी चीज़ें होंगी, लेकिन कंपनी जो होती है वो फेक होती है। उसके कोई लोग जो हैं वो आपसे कांटेक्ट करेंगे कि आप काम करो, आपको इतना पैसा मिलेगा, बोलेंगे एक घंटे के बीस यूरो या fifty euro, thirty euro, depend on क्या काम है। छोटा सिंपल सा ही काम होगा, ऐसा कोई वैसा वाला काम नहीं होगा, रॉकेट साइंस वाला, छोटा मोटा ही काम होगा, लेकिन वो पूरा महीना आपसे काम करा लेंगे और आपको कोई पैसे नहीं देंगे। ये भी स्कैम अभी germany में बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो केयरफुल रहो कि आप जहाँ पर भी कर रहे हो तो उसका प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, आपको कंपनी के बारे में सारी चीज़ें पता होना चाहिए, इन्फॉर्मेशन करेक्ट होना चाहिए, आपने पर्सनली मिला हो उस बंदे या बंदी से जो आपको जॉब ऑफर कर रहा है, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस केस में। नेक्स्ट चीज़ जो है वो आपके जेब से सामान चुराना, ये तो बहुत ही कॉमन है हर जगह। पर यहाँ पर germany में कैसे करते हैं कि पूरे के पूरे ग्रुप्स होते हैं और वो ग्रुप्स के ग्रुप एक साथ चलते हैं, आपको इंगेज करते हैं किसी ना किसी रीज़न से और फिर आपके पॉकेट से फ़ोन या फिर आपका वॉलेट या आपके पैसे जो है वो चुरा लेते हैं। तो ये इंगेज कैसे करते हैं germany में जनरली जितने लोगों से मैंने सुना है, जैसे आप किसी भी मेट्रो में हो या कुछ है तो आपके साथ डांस करने लगेंगे या आपको तुरंत जो है वो फुटबॉल जो है वो पास करेंगे, तो आप इंगेज हुए, आपका पार्टनर भी उसमें लगा, आप दोनों इंगेज हुए और आपका जो पैसा है वो निकाल के भाग जाएंगे। आपको पता भी चल जाएगा कि कुछ हुआ है, पर जो पर्सन ऐसा कर रहा है वो उसके पास तो कुछ भी नहीं है, तो वो अपने आप को एज ए इनोसेंट बताएगा, लेकिन उसके जो ग्रुप के लोग हैं वो आपका पैसा चुरा के जो है वो भाग जाएंगे। दूसरी चीज़ इसी से रिलेटेड, मतलब सम वॉट रिलेटेड है, वो इंटरनेट स्कैम। तो इंटरनेट स्कैम जैसे आप अपने लाइफ पार्टनर्स टिंडर के थ्रू, इसके थ्रू, फेसबुक के थ्रू ढूंढते हो, तो यहाँ पर भी जैसे अगर जब तक आपको आइडेंटिटी पता नहीं है तो आप बिलीव मत करो। बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि वो आइडेंटिटी जो होती है वो सही नहीं होती, गलत फ़ोटो होता है, उसमें लिखा होता है डॉक्टर, इंजीनियर या वॉटएवर, पर वो जो फ़ोटो और जो प्रोफेशन है वो सही नहीं होता, इवन जो कंट्री है वो भी सही नहीं होती। एट द एंड आपसे बोला जाता है कुछ ना कुछ इमोशंस करके कि हमें इतने पैसे की ज़रूरत है और किसी और दूसरी कंट्री पे बुलाया जाता है और बाद में पता चलता है कि ये फ़ेक है। और सबसे ज़्यादा germany में इस चीज़ के इसलिए इशू आते हैं क्योंकि इसकी वजह से लोग जो हैं बहुत ज़्यादा सुसाइड करने लगे हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा फीलिंग आता है कि हमारा जो रिलेशनशिप है उसमें कुछ प्रॉब्लम है या आपको किसी ने चीट किया है, तो एक इमोशनल लेवल पे भी जो है वो सही नहीं है। तो ये भी जो है वो ध्यान रखना। इंटरनेट स्कैम भी जो है वो germany में बहुत हो रहे हैं। लास्ट पॉइंट मैं बता रही हूँ अपार्टमेंट स्कैम। अपार्टमेंट स्कैम भी मेरी एक खुद की फ्रेंड के साथ हो गया है। तो अपार्टमेंट स्कैम भी बहुत सारी कंट्रीज़ में होते हैं और वो लोग उन टारगेट उन लोगों को टारगेट करते हैं जो पहली बार आ रहे होते हैं, जैसे आप इंडिया से यहाँ पर आ रहे हो तो उसमें क्या करते हैं, वो बहुत अच्छा घर दिखाते हैं और उसका जो मनी होता है, रेंट होता है, वो थोड़ा सा कम होता है, तो आप अट्रैक्ट हो जाते हो, अरे वाह इतने कम रेंट में आपको इतना अच्छा घर मिल रहा है। और एट द एंड आप सारी चीज़ें कॉन्ट्रैक्ट साइन कर देते हो, आपको कॉन्ट्रैक्ट भी एकदम सही लगता है, आप डिपॉजिट भी दे देते हो, सब दे देते हो, और वहाँ पर मतलब वो घर घर या तो उस पर्सन का नहीं होता जिसको आपने पैसे दिए, या वहाँ पर कोई भी घर नहीं होता। ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ हो गया है, चाहे वो स्टूडेंट्स हो या फिर जॉब करने वाले लोग यहाँ पर आए हैं। इवन मैंने तो ये भी सुना है, जैसे आपको घर दिखाया, बहुत सुंदर घर है, बहुत कुछ है, सब कुछ दिखाया, और जब आप एक्चुअल लोकेशन पे पहुंच रहे हो तो वो एकदम खाली खंडर है और कुछ भी नहीं है, या आप एक्चुअल लोकेशन पे पहुंच रहे हो तो वो किसी और का घर है और वो रेंट पे दे ही नहीं रहे हैं। तो ऐसे भी केसेस होते हैं। तो इन केसेस को अवॉइड करने के लिए आप सिर्फ यही कर सकते हो कि आप पर्सनली वहाँ घर पे जा सकते हो, उनके जो ओनर हैं उनसे बात कर सकते हो, तो ही आपको पता चलेगा, या सही काइंड ऑफ एजेंसी है उनके थ्रू घर ले सकते हो। तो ये थे सारे स्कैम। अगर मैं कुछ भूली हूँ और आपको कुछ पता हो तो ज़रूर कमेंट करना। मुझे ये वीडियो बनाने में बहुत मज़ा आया। हमारा Vlogging channel ज़रूर देख, देखना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Do not forget to like, share and subscribe and press the bell icon. Bye bye.